सो, हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं angel one लिमिटेड के बारे में। जानेंगे हम कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं कंपनी के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स किस प्रकार के आए हैं और ये सारी चीज़ें देखने के बाद हम किस प्रकार के टारगेट्स इस कंपनी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे चले वीडियो शुरू करते हैं। देन बात करते हैं कंपनी के कुछ की इंपॉर्टेंट रेशियोज के बारे में। तो कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है ऑलमोस्ट दस हज़ार पाँच सौ चौदह करोड़ का। पी रेशो फिफ्टीन का देखने को मिल रहा होगा। डिविडेंड यील्ड आपको देखने को मिल रहा होगा लगभग टू पॉइंट वन एट का, जो कि काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसके अलावा बात करते हैं आर ओ ई की, तो वो है लगभग थर्टी फाइव का और आर ओ सी ए कंपनी का लगभग फोर्टी सिक्स का। कंपनी का ओ पी एम यानी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है यहाँ पे लगभग थर्टी नाइन परसेंट का, जो कि काफ़ी अच्छा है। टोटल डेप्ट जो कंपनी के ऊपर है लगभग twelve hundred fifty eight crore rupees का, जो कि थोड़ा सा मुझे एक नोटिसेबल पॉइंट लगा, क्योंकि कंपनी का ऊपर टोटल कैश फ्लो है लगभग फोर हंड्रेड एटी एट करोड़ का और एनुअली जो कंपनी अपना नेट रेवेन्यू अर्न करती है वो लगभग सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव करोड़। तो आप कह सकते हैं कि डेप्ट एक थोड़ा सा पॉइंट है। आप इसका डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देख पा रहे होंगे लगभग 0.79 का है। तो हालांकि ये एक से कम है, बट ये स्टिल एक डेप्ट एक काफ़ी बड़ा कंसर्न रहता है, क्योंकि कंपनी को इस पर इंटरेस्ट भी पे करना पड़ता है। देन बात करते हैं हम कंपनी के क्वार्टर वन के रिजल्ट के बारे में। तो आप जैसे कि ये देख पा रहे होंगे, ये रहा कंपनी का क्वार्टर वन का रिजल्ट एफ आई ट्वेंटी वन का, ये कंपनी का इससे पहले वाले क्वार्टर का रिजल्ट और ये कंपनी के पिछले साल के क्वार्टर वन का रिजल्ट है। अगर हम कंपैरिजन करें, आपको बता देना चाहूँगा ये सारे नंबर्स आपको मिलियंस में देखने को मिल रहे होंगे। तो कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू आता है वह लगभग six thousand eight hundred sixty five million as compare to the previous quarter ये आपको थोड़ा सा बढ़ा हुआ देखने को मिल रहा होगा। और कंपैरिजन करा जाए अगर आप लास्ट ईयर के क्वार्टर वन के रिजल्ट के बारे में, तो वहाँ से आपको एक बम्पर जंप देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी ने अच्छी ग्रोथ दिखाई है। बात करते हैं कंपनी के एक्सपेंसेस की, तो वो भी आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा होगा दोनों क्वार्टर के कंपेरिजन में। और बात करें हम कंपनी के टोटल प्रॉफिट की, तो वो आपको देखने को मिल रहा होगा अठारह सौ पंद्रह million as compare to the previous quarter आपको यहाँ पे कमी देखने को मिल रही है काफ़ी बड़ी। और as compare to the last quarter आपको कुछ ज़्यादा अच्छा सिग्निफिकेंट ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा एज का अगर अगर हम कंपैरिजन करें प्रॉफिट को, तो आप कह सकते हैं कि इन्वेस्टर्स के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे आपको क्वार्टरली रिजल्ट थोड़ा सा बैड देखने को मिल रहा है कंपनी का। इसके पीछे का जो मेन रीज़न है वो है कंपनी के एक्सपेंसेस, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। प्लस रेवेन्यू में भी कोई खास आपको ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही है जो हमें देखने को चाहिए थी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इंटरेस्ट रेवेन्यू वहाँ पे थोड़ी सी ग्रोथ है, बट फी एंड कमीशन यहाँ पे आपको डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, क्योंकि अभी क्या कर रही है कंपनी, काफ़ी चीज़ें, काफ़ी सारी सर्विसेज फ्री दे रही हैं, जिसकी वजह से कंपनी को यहाँ पर रेवेन्यू अर्न नहीं हो रहा। और ये बेसिकली इसलिए कर रही है कंपनी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी मार्केट कैपिटलाइजेशन कर सके। Once they achieve the perfect size of market then they can implement this kind of fees. तो मेरे लिए अभी के टाइम पे अगर मैं इस चीज़ को कंपैरिजन ना करूँ तो बेटर रहेगा, क्योंकि कंपनी अभी अपने आप को एक्सपेंड कर रही है। देन बात करते हैं कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं अभी के टाइम पे बात करें लास्ट वन ईयर में ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री परसेंट का कंपनी ने रिटर्न दिया है और अपने ऑल टाइम हाई से अगर हम कंपैरिजन करें कंपनी का तो almost thirty to thirty five percent down trend पे कंपनी चल रही है, which could be a great time जिसमें आप इसे बाय कर सकते हैं। अगर आपको ये स्टॉक देखने को मिल रहा है समवेयर अराउंड 900 टू 1100 के बीच में, तो आप बेशक इसे बाय कर सकते हैं। टारगेट जो मैं इसे देना चाहूँगा वो रहेगा मेरा 1700 का टारगेट वन एंड 2000 का टारगेट टू। टाइम ड्यूरेशन जो मैं इसे देना चाहूँगा वो रहेगा मेरा 1.5 ईयर्स का।
मुझे नीचे लिख के बताइएगा कि आपकी क्या राय है स्टॉक को लेकर। मैं आशा करता हूँ आपको आज की वीडियो और इन्फॉर्मेशन दोनों ही पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हैं कि इनके रिजल्ट्स को आप अच्छे से एनालाइज करें, सारी एक पर्टिकुलर चीज़ों को आप पढ़ें, तो आप इसे पढ़ सकते हैं। मैंने नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप इस लिंक के थ्रू इस वेबसाइट में जाएंगे और यहाँ पे आप इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन डाउनलोड कर सकते हैं। जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थोड़ा सा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए। तो मेरी ये आई एक्स वाली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम पे ये एक मोनोपोली नहीं रहेगी। इसके पीछे का रीज़न क्या है वो मैंने इस वीडियो में शेयर करा है, तो प्लीज़ इस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।